Dungarpur Medical College का मातृ एवं शिशु अस्पताल इन दिनों संस्थागत सुरक्षित प्रसव कराने आ रही प्रसूताओं के लिए मौत का केंद्र बनता जा रहा है। दरअसल जानकारी के अनुसार 24 अप्रैल को प्रसव के लिए आई तीन प्रसूताओं को अपनी जिंदगी से हाथ धोना पड़ गया। प्रसूताओं की अकाल मौत होने से उनके परिजनों में दुख के साथ साथ अस्पताल प्रशासन के खिलाफ भारी आक्रोश भी दिखाई दे रहा है। मुख्यालय के रामनगर में रहने वाली 25 वर्षीय कोमल पंचाल की प्रसव के दौरान पुत्री को जन्म देने के बाद हुई मौत के सदमे से उसकी मां शर्मिला पंचाल अब तक बाहर नहीं आ पा रही हैं। बेटी को खोने के दुख से मृतका की मां का हाल बेहाल है, जिसके चलते उसने जिला कलेक्टर को एक ज्ञापन देकर न्याय की गुहार लगाई है। ज्ञापन में शर्मिला ने नामजद डॉक्टर सतीश श्रीमाली द्वारा एनेस्थेसिया का ओवरडोज दिए जाने का आरोप लगाया। साथ ही चिकित्सकों की पाँच सदस्यीय जांच कमेटी से मामले की जांच करवाकर दोषियों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई किए जाने की मांग भी की है। वहीं नवजात के जीवन यापन के लिए पीड़ित परिवार को 50-50 लाख रुपए की सहायता राशि प्रदान करने की मांग रखी। दरअसल मृतका कोमल की मां शर्मिला पिछले कई सालों से आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में उसने सरकार की जननी सुरक्षा योजना का प्रचार प्रसार कर सरकार और प्रसूताओं के बीच मजबूत कड़ी का काम किया है। कई प्रसूताओं को सरकार की इस महत्वाकांक्षी योजना का लाभ दिलवा चुकी शर्मिला खुद अपनी ही बेटी को सुरक्षित नहीं कर पाई। ये कहते हुए वह जननी सुरक्षा योजना पर बहुत बड़ा सवालिया निशान लगाते हुए नजर आई। बता दें कि 24 अप्रैल को जिला अस्पताल के मातृ एवं शिशु चिकित्सालय में तीन प्रसूताओं में से दो प्रसूताओं के आक्रोशित परिजनों ने मंगलवार को जिला कलेक्टर को ज्ञापन देकर न्याय की गुहार लगाई है।
मेरी बेटी चली गई, कोई बात नहीं, मेरी गोद तो सुनी हो गई, पर बेटी की बेटी गोद क्या करूंगी? उस फूल कमल को फूल को कैसे? और मुझे चार बजे मुझे रेफर करके लेके उदयपुर गई, तो वहां से मेरी बेटी क्या हुआ क्या मालूम, मुझे नहीं पता।
दो इंजेक्शन लगाए और एक दवाई भी सुंघा दी उन्होंने, डबल डोज कर दिया।
कौन सा कौन सी दवाई डबल डोज किया, क्या किया, ऐसा कौन सा ऑपरेशन हुआ, कौन सा बड़ा ऑपरेशन कर दिया था? मेरी बेटी चाहिए गई तो कोई बात नहीं, पर दूसरी माँ की बेटी की गोद सो देना है, भैया की राखी का बंधन नहीं तोड़े माँ। मुझे सत्य चाहिए कि मेरी बेटी का क्या हुआ उसके साथ, क्या वो कमजोर थी, क्या वो दूसरी बीमारी से ग्रसित थी, मुझे वो चाहिए, बस सत्य चाहिए मुझे, बस सत्य। औरतों के साथ ऐसा अत्याचार होगा, मैं खुद ऐसा सही कि जाके फील्ड में क्या प्रचार करूंगी? गवर्नमेंट में डिलीवरी कराओ, गवर्नमेंट में डिलीवरी कराओ, संस्थागत कराओ, संस्थागत, तो मैं कैसे प्रचार करूंगी? मेरी बेटी तो सरकारी में खो के बैठी, तो वो क्या मेरे फील्ड के लोग जाएंगे और जल्दी सुरक्षा का कोई फायदा लेगा? नहीं लेगा सर, नहीं लेगा।